दोस्तों आप में से बहुत सारे लोगों का सवाल है कि सिंगल एक्सेल ठ्रट लेना है, 32-bit container बनाना है, e-commerce में चलाना है, सबसे अच्छा option कौन सा है? तो सिंगल एक्सेल छे डायर के अंदर दोस्तों आपको basically चार options में जाते हैं. प्राटा का LPT 1968 अशोकलेलेंड की ओर से 1920 आईशर की ओर से 19 एवं भारत बेंज की ओर से 19,17 जब तक BS4, BS3 चलता था, तो टाटा और अशोकलेलेंड की गाड़ियां जनरली बिका करती थी. अच्छी माइलेज, तो रिलाइबिल्टी के कारण, अच्छी रिसिल वैल्यू के कारण, और इसका स्पेर पार्ट हर जेगे मिल जाता था और इनकी रिसिल वैल्यू भी बहुत अच्छी होती थी. लेकिन बेसिक के अंदर जमाना बदला है, बहुत सारे electronics आ गये हैं, और जब हम rated load application की बात करते हैं, e-commerce application की बात करते हैं, जहाँ पे की गाड़ी में लोड बहुत जादा नहीं है, लेकिन गाड़ी चलती बहुत जाता है, महीने के 10, 12, 15,000 km चलती है, वहाँ पे mileage बहुत important ह हो जाता है, और उस कीमतों पर अगर आपको थोड़ा सा भी mileage advantage मिल जाए, fuel efficiency बहतर मिल जाए, तो आपकी profitability में राद दिन का अंतर कर सकती है, तो BASX में जब आप देखेंगे, तो Aisar Pro 319 भी आपको एक उबरता हुआ सितारा नजर आएगा, तो BASX में हम recommend करेंगे Aisar Pro 319, Ash basically compete करता है, Aisar के उबर से Pro 319, जो की again 4-cylinder engine है, और जहां पर mileage का एक challenge company को आता है,